प्रिय छात्र छात्राओं, स्नेह भरा नमस्कार। मैं डॉक्टर नियाज अहमद सिद्दीकी, सहायक प्राचार्य, मनोविज्ञान विभाग, S.V.P महाविद्यालय BHABUA. आज स्नातक खंड तीन मनोविज्ञान प्रतिष्ठा के छात्र छात्राओं के लिए प्रश्न पत्र पाँच और यूनिट पाँच से एक महत्वपूर्ण पाठ बतलाने जा रहा हूँ, जिसका शीर्षक है पक्षपात के मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक कारकों की समीक्षा। आशा करते हैं आज का ये पाठ आप सभी छात्र छात्राओं के लिए लाभदायक और उपयोगी सिद्ध होगा। पूर्वाग्रह या पक्षपात अर्थात प्रीजुडिस का अभिप्राय किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के बारे में पूर्व निर्धारित आग्रह से होता है। पूर्वाग्रह के अंतर्गत कोई व्यक्ति किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान आदि के बारे में बिना किसी जांच या परीक्षा के अच्छी या बुरी धारणा बना लेता है। अपने सामाजिक जीवन में हम कुछ लोगों से बिना किसी परीक्षा किए ही प्रेम करने लगते हैं, फलतः सहयोग एवं सहानुभूति की भावनाएं उत्पन्न होती हैं। दूसरी तरफ कुछ लोगों से हम घृणा करने लगते हैं, जिसके फलस्वरूप हमारे अंदर घृणा, संघर्ष एवं असहयोग की भावनाएं उत्पन्न हो जाती हैं। पूर्वाग्रहों को आधार रहित होने के कारण मिथ्या प्रत्यय भी कहा जाता है। जेम्स ड्रेबर ने पूर्वाग्रह या पक्षपात के अर्थ को परिभाषित करते हुए कहा है कि पूर्वाग्रह एक विशेष प्रकार के कार्यों, वस्तुओं, व्यक्तियों तथा सिद्धांतों के विरुद्ध अथवा पक्ष में एक मनोवृत्ति है, जिसके साथ प्रायः कुछ संवेग भी जुड़े होते हैं। किम्बल यंग के अनुसार एक पूर्वाग्रह रूढ़ि प्रक्रियाओं किंवदंतियों तथा पौराणिक गाथाओं आदि के योग से बनता है। इसमें एक समूह, लेबल या चिन्ह का प्रयोग किया जाता है ताकि एक व्यक्ति या समूह की विशेषताएं उसके द्वारा स्पष्ट हो सके। ऑगबर्न के अनुसार पूर्वाग्रह एक जल्दी में किया हुआ निर्णय उपयुक्त परीक्षा के बिना बनाई हुई राय है। अब हम जानेंगे कि पूर्वाग्रह का विकास कैसे होता है। समानतः पूर्वाग्रह अज्ञान पर आधारित एक नकारात्मक मनोवृत्ति होती है जो पक्ष या विपक्ष से संबंधित होती है तथा जिसमें गलत विश्वासों की प्रधानता पाई जाती है। पूर्वाग्रह के साथ संवेग, रूढ़िकृतियाँ तथा पौराणिक कहानियाँ जुड़ी होती हैं, जिसके कारण व्यक्ति तार्किक निर्णय नहीं ले पाता है। पूर्वाग्रह के विकास एवं उत्पत्ति के लिए अनेक कारक उत्तरदायी होते हैं, जिनमें दो प्रमुख कारकों खासकर मनोवैज्ञानिक कारकों तथा सामाजिक कारकों की अहम भूमिकाएँ होती हैं। पूर्वाग्रह की उत्पत्ति एवं विकास में उत्तरदायी कारकों की महत्वपूर्ण भूमिकाएँ इस रूप में बतलाई जा सकती है, जैसे मनोवैज्ञानिक कारकों की भूमिकाएँ, रोल्स ऑफ psychological फैक्टर्स तथा सामाजिक कारकों की भूमिकाएँ, रोल्स ऑफ sociological फैक्टर्स। अब हम पक्षपात या पूर्वाग्रह के विकास में मनोवैज्ञानिक कारकों की भूमिकाओं के संबंध में अध्ययन करेंगे। मनोवैज्ञानिक कारकों की भूमिकाएँ। पूर्वाग्रह के विकास में मनोवैज्ञानिक कारकों की अहम भूमिकाएँ होती हैं। पूर्वाग्रह के निर्माण में अनेक कारक जो मनोवैज्ञानिक कारकों से संबंधित होते हैं, अपनी भूमिका इस रूप में व्यक्त करते हैं, जैसे असमान व्यक्तित्व, एबनॉर्मल पर्सनालिटी, दोषपूर्ण समायोजन, माल एडजस्टेड बिहेवियर, आत्मरक्षा, सेल्फ डिफेंस, आत्मसम्मान की भावना, फीलिंग ऑफ सेल्फ रिगार्ड्स, सीखना, लर्निंग, विफलता, हताश आवश्यकताएँ आदि। पूर्वाग्रह के विकास में सामाजिक कारकों की भी भूमिकाएँ काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं। पूर्वाग्रह के विकास एवं उत्पत्ति में अनेक सामाजिक कार्यक्रम का कारकों की भूमिकाएँ देखी गई हैं, जैसे सामाजिक आदर्श, सोशल नॉर्म्स, प्राथमिक एवं द्वितीयक संस्थाएँ, प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंस्टीट्यूशंस, प्रचार के साधन, मीन्स ऑफ प्रोपेगेंडा, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, कल्चरल बैकग्राउंड, सामाजिक निषेध तथा प्रतिबंध, सोशल टैबूज एंड रेस्ट्रिक्शंस तथा सामाजिक परिस्थितियाँ, सोशल कंडीशन। इन सभी सामाजिक कारकों का प्रभाव व्यक्ति के पूर्वाग्रह या पक्षपात पर पड़ता है। व्यक्ति में पूर्वाग्रह का विकास सामाजिक मानक या आदर्शों के प्रभाव के कारण होता है। प्रत्येक व्यक्ति के लिए अपने सामाजिक मानकों को स्वीकार करने की बाध्यता होती है। मनुष्य के व्यक्तित्व एवं पूर्वाग्रह पर प्राथमिक एवं द्वितीयक संस्थाओं का भी काफ़ी प्रभाव पड़ता है। प्राथमिक संस्था के रूप में परिवार का मनोवृत्ति एवं पूर्वाग्रह के विकास पर का भी प्रभाव पड़ता है। कुछ सामाजिक मनोवैज्ञानिकों के अनुसार सामूहिक रूप से पूर्वाग्रहों के विकास में प्रचार के साधनों की अहम भूमिकाएँ होती हैं। प्रचार के साधनों में आकाशवाणी, चलचित्र तथा समाचार पत्रों की अहम भूमिकाएँ देखी जा सकती हैं। सामाजिक निषेध एवं प्रतिबंध जैसे सामाजिक कारकों के प्रभाव से भी पूर्वाग्रह की उत्पत्ति एवं विकास होता है।
उच्च जातियों तथा निम्न जातियों के पारस्परिक व्यवहार के बारे में अनेक प्रतिबंध हैं। इसके परिणाम स्वरूप सामाजिक दूरी बढ़ती है और एक दूसरे के प्रति पूर्वाग्रहों का विकास होता है। पूर्वाग्रह के विकास पर सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, कल्चरल बैकग्राउंड जैसे कारकों की अहम भूमिकाएँ भी होती हैं। लोक संस्कृति का रूप परंपरागत होता है। इसमें कुछ ऐसी मान्यताएँ होती हैं जो तैयार पूर्वाग्रह को सुरक्षित रखती हैं। समानतः संस्कृति द्वारा पूर्वाग्रह का संक्रमण होते रहता है। अतः संस्कृति का अनुकरण करने वाले व्यक्ति स्वतः कुछ पूर्वाग्रहों को प्राप्त करते हैं। कुछ सामाजिक मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि सामाजिक परिस्थितियाँ व्यक्ति में पूर्वाग्रह का विकास करती हैं। उदाहरण के लिए सांप्रदायिक दंगे, सामाजिक तनाव आदि ऐसी परिस्थितियाँ हैं जिनसे पूर्वाग्रह अर्थात प्रेजुडिस का विकास तेजी से होता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि पूर्वाग्रह या पक्षपात एक प्रकार की नकारात्मक मनोवृत्ति होती है जो किसी व्यक्ति, संस्था, समूह, जाति के प्रति एक पूर्व ली गई निर्णय के समतुल्य है और इसके कारण व्यक्ति की मनोवृत्तियाँ ऋणात्मक, धनात्मक रूपों में प्रकट होने लगती हैं। आशा करते हैं आज का ये पाठ आप सभी के लिए लाभदायक सिद्ध होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।